Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, Sheezan खान की Secret girlfriend ने क्या खोल कर रख दी है falaq naaz और साथ ही साथ Sheezan खान की झूठी पोल पट्टी। जी हाँ दोस्तों, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान falaq naaz ने अपने भाई का सपोर्ट लेते हुए काफ़ी ऐसे दावे किए थे जिसके बाद खुद falaq naaz अपने कहे हुए बयानों पर पलटी। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ा बयान कि मेरा भाई एक साथ कई सारी लड़कियों से बात करे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये इल्ज़ाम तुनिशा की मां ने मेरे भाई पर गलत लगाए हैं। ये बातें falaq naaz ने मीडिया के आगे बोली थी। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि ये बात पूरे तरीके से साफ हो चुकी है कि Sheezan खान का कई सारी लड़कियों के साथ चल रहा था अफेयर और ये बात मुंबई की वालिव पुलिस ने कंफर्म कर ली है। कैसे पता लगाया और क्या सबूत हैं, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आपको बता दें कि falaq naaz ने ये बोला था कि उनका भाई किसी और लड़की से बातें नहीं कर रहा था और Secret girlfriend वाली बात पूरे तरीके से झूठी है। लेकिन हाल ही में अपडेट सामने आया है कि Sheezan खान और Secret girlfriend दोनों के ही मोबाइल्स जब्त कर लिए गए हैं और दोनों ने ही जो अपने चैट्स डिलीट किए थे उन चैट्स को भी रिट्रीव कर लिया गया है, यानी कि डिलीट की गई सारी चैट्स वापस आ चुकी हैं। और उनके पास इस बात का पुख्ता सबूत है कि Sheezan एक साथ कई सारी लड़कियों से बातें किया करते थे और वो तुनिशा को ब्रेकअप के बाद पूरे तरीके से इग्नोर कर रहे थे। लगातार तुनिशा उन्हें मैसेज कर रही थी, लेकिन Sheezan उस वक्त बाकी लड़कियों से बात करने में बिजी थे और वो तुनिशा को साफ तौर से नज़रअंदाज करते हुए नजर आए हैं। उनके चैट से ये बात साफ होती है कि Secret girlfriend वाली बात तो बिल्कुल सच है, लेकिन तुनिशा की मां ने जो इल्ज़ाम लगाए थे कि Sheezan एक साथ कई सारी लड़कियों से चक्कर चलाते हैं, ये बात भी कहीं ना कहीं मुंबई पुलिस ने बोली है कि सच हो सकती है, क्योंकि उन्हें इस तरह के कई सारी लड़कियों के साथ Sheezan के चैट्स मिले हैं। क्या कहेंगे आप, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।